हेलो वेलकम टूए टॉक बाई प्योश और आज मैं इस वीडियो में आपको पतंजली के एक प्रोड़क्ट मतलब चवनप्रास पतंजली के चवनप्रास के बारे में बताऊंगा और आज कल जैसा कि आप जानते कुरोना चल ला है तो कुरोना में आपको आपकी बॉडी की इ मैं इस वीडियो में पतंजली चवनप्रास के बारे में बहुत सारे पॉइंट्स कवर करूंगा उसमें से कुछ पॉइंट्स हैं इसका यूज कैसे करें ये कितने रुपए का मिलता है कितना होता है और इसमें क्या-क्या बढ़ा होता है और ये पतंजली कैसे बनाती है तो चलिए शुरू करते हैं से पहले आप इसकी जो पैकेजिंग है वो आप देख सकते हैं इसको पतंजली बहुत ही अच्छे तरीके से पैक करती है इसको आप देख सकते हैं चारो तरफ से इसमें जो पैकिंग है वो अच्छे तरीके से है और अगर आप इसके मूल के बात करें कि यह कितने में आपको मिल जाएगा पतंजली का चर्ण प्रास तो यह आपको आप यहां पर मूल देख सकते हैं रुपए आपको इस्क्रीम पर दिख रहा होगा और आपको इसका बजन कितना वह भी आपको दिख रहा होगा 1 किडू आपको 280 में मिलेगा और अगर इसमें बात करें तो इसमें आपको एक सौ ग्राम का सहत का रिपका पतंजली का फ्री मिलता है जो कि 41 स्पैका होता है मगर इसके साथ आपको फ्री मिलेगा इसमें आपको बहुत सारी जड़ी बूटिये पड़ी हैं आपकी यह आप देख सकते हैं इसको मैं अगर पड़ूंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा इसी लिए मैं आपको वीडियो ना जड़ा लंबा करने के लिए से आपको एक इमेज लगा दूगा वीडियो पे और उसको आप पड़ सकते हैं उसके बाद आपको इसको कैसे करना है आप इसको एक से दो चमच यहां पर देख सकते हैं एक से दो टी स्पून ले सकते हैं गरम दूद के साथ सुबे और शाम या फिर आपके चिकिस्सक में जो भी बताया चिकिस्सक के परमानुशार आप ले सकते हैं यह आपको कफ अस्थमा मतलब की सौस रोग खासी और सामान दुरवर्ता में बहुत ही लापकारी आपकी उमिलिटी बढ़ाता है रोग पती रोधक चमता को बढ़ाता है और इसको जब आप खोलेंगे तब आपको खोलने के बाद 90 दिनों में इसको खतम करना होता है 90 दिनों तक यह अच्छा बना रहता है तो आप एक बार फिर से देख लीजिए यह आपका चवनप्रास बहुत एच्छे से आता है अच्छी पैकिंग में देता है पतंजली और इसके फायदे भी खुब है मैंने पर्सनली यूज़ किया है इसलिए मैं आपको इसका रिव्यू पे दे रहा हूँ पतंजली चवनप्रास का तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे वीडियो को शियर कर दे और आगे भी चैनल का सपोर्ट करते रहें थैंक यू